दोस्तों, पटना में कुल बाईस हज़ार बीएड के ऐसे अभ्यर्थी जो प्राइमरी में नौकरी कर रहे हैं, वो अपनी जॉब से टर्मिनेट हो सकते हैं। एक बहुत ही बुरी खबर निकल के आ रही है, खासतौर से बीएड के लिए। आपको बताना चाहेंगे कि पटना हाई कोर्ट केस नंबर पचास तिरपन डीएलएड वीएस बीएड विवाद मामला जो कि 2021 से लंबित था, इस पर फाइनल हियरिंग हो चुकी है और सुनवाई करके पटना हाई कोर्ट की डबल बेंच ने इस मामले में मामले को सुरक्षित कर लिया था पाँच तारीख को, पाँच दिसंबर को, और आज छः दिसंबर को इस पर जो है फैसला आ चुका है। अभी जो कॉपी है वो नहीं आई है, लेकिन फिर भी यहाँ पर जो चीज़ें स्पष्ट रूप से सामने आ रही हैं वो मैं आपको बताना चाहूँगा कि एनसीटी का गजट जो कि 2018 वाला था, इसको सुप्रीम कोर्ट ने 11 अगस्त 2023 को निरस्त कर दिया था। आपको याद होगा कि राजस्थान हाई कोर्ट से ये पूरा विवाद जन्मा था जब राजस्थान हाई कोर्ट ने प्राइमरी के लिए बीएड को एलिजिबल नहीं माना था और इसके बाद सिर्फ डीएलएड या समकक्ष जो सर्टिफिकेट डिग्रीधारी थे सिर्फ उन्हीं को सिर्फ उन्हीं को जो है प्राइमरी के लिए एलिजिबल माना था। तो यहाँ पर इसके बाद पूरे भारत में जितने भी स्टेट हैं वहाँ पर बीएड को लेकर एक बड़ी बहस खड़ी हो गई थी। लेकिन इसके बावजूद ये लग रहा था कि बीएड क्योंकि एनसीटी के द्वारा मान्यता प्राप्त है और इस पर गजट भी जारी हो चुका है, भर्तियां भी चल रही हैं और पूरे पूरे भारत में जो भी बड़ी बड़ी संस्थाएं थी, जैसे कि आपने देखा N V S, K V S, E M R S जैसी जो संस्थाएं थी, उन्होंने भी बीएड को अलाउ तो किया था, लेकिन अंत में उन्होंने एक लाइन लिख दिया था कि हम बीएड को अलाउ तो कर रहे हैं, लेकिन जो मामला, जो रिट पिटीशन डाली गई है सुप्रीम कोर्ट में, उस पर जो डिसीजन आएगा उसी के मुताबिक आगे जो है जो कुछ होगा उसी रिट पिटीशन के फैसले के मुताबिक होगा। तो ये सारी बातें आपको पता ही हैं। और ये जो मामला है ये 2021 का मामला है, जब बिहार में छठे चरण की शिक्षक भर्ती हो रही थी, जिसमें बीएड और बीटीसी दोनों को अलाउ किया गया था। सातवें चरण की शिक्षक भर्ती भी हो चुकी है। ये मामला जो है छठे चरण से संबंधित है, जिसमें बाईस हज़ार जो शिक्षक हैं जो कि बीएड किए हुए हैं ये प्रभावित हो सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि सारी joining subject to writ petition पर हुई थी, यानी कि बीएड को जो ज्वाइन करवाया गया था प्राइमरी में वो सब्जेक्ट टू रिट पिटीशन के आधार पर ज्वाइन करवाया गया था। अब पटना हाई कोर्ट ने डीएलएड की सारी याचिकाओं को अलाउ कर दिया है विद डायरेक्शन। तो इसका मतलब ये है कि डीएलएड ने जो भी यहाँ पर आरोप या एलिगेशन लगाए थे बीएड पर, तो जो भी याचिका में जो भी बातें कही गई थी सारी चीज़ों को अलाउ कर दिया है। बीएड को प्राइमरी के लिए डिस्क्वालीफाई बताया है और बीएड को फ़िलहाल इन चीज़ों से यही लग रहा है कि बीएड को प्राइमरी से बाहर किया जाएगा और प्रभावितों की संख्या काफ़ी ज़्यादा हो सकती है, लगभग बाईस हज़ार। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर अभी जो जजमेंट की कॉपी है वो आई नहीं है। जजमेंट की कॉपी जैसे ही आती है मैं आपको सारी चीज़ों के बारे में वन टू वन अवगत करा दूंगा। फिलहाल जो न्यूज़ निकल के सामने आ रही है वो मैंने आपको बताया था और यहाँ पर कुछ भी मैं अपनी ओर से नहीं जोड़ रहा हूँ, ना मैं अपनी ओर से कुछ बता रहा हूँ और ना ही ये मेरे अपने विचार हैं। सोशल मीडिया और अन्य जगहों से जो जानकारी हमें प्राप्त हो रही है उसी के मुताबिक ये न्यूज़ मैं आप तक पहुँचा रहा हूँ। लेकिन क्योंकि लगभग जो सोर्सेज हैं वो ऑथेंटिक हैं तो आप इस न्यूज़ को काफ़ी हद तक सत्य मान सकते हैं। लेकिन मैं आपसे यही कहूँगा कि फाइनल जजमेंट की कॉपी आने दीजिए, उसके बाद मैं सारी बातें आपको बिल्कुल क्लियर कर बता दूंगा। चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब अगला वीडियो आए तो वो आप तक सहजता से अपना नोटिफिकेशन भेज सके। Thank you.